नमस्कार दोस्तों, मैं Devilal Chaudhary Paramount Agro Classes के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपका तहे दिल से हार्दिक हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं दोस्तों। आज अपन दोस्तों एक राजस्थान की कल्चर का इंपॉर्टेंट पार्ट राजस्थान के लोक देवता के बारे में देखते हैं दोस्तों। सबसे पहले दोस्तों बात करता हूं मैं लोक देवताओं की, तो थोड़ा सा इनमें आपको कॉमन सेंस आपको पता होना चाहिए। सबसे पहले लोक देवता पढ़ने से पहले दोस्तों आपको हिंदी के 12 महीनों का नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि जितनी भी देवियां उनका मेला भाद्रपद, जितने भी देवता उनका मेला भाद्रपद में, और जितनी भी देवियां उसके साल में दो बार नवरात्रि आते हैं, एक चैत्र में और एक अश्विन में। चैत्र के नवरात्रों को बसंतीय नवरात्रि और अश्विन के नवरात्रों को शरदीय नवरात्रि बोलते हैं दोस्तों। हिंदी के 12 महीनों का नाम मैं आपको रिवाइज करा रहा हूं, उसके बाद अपन पंचपीर पढ़ेंगे। तो दोस्तों हिंदी के 12 महीने चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, श्रावण, भाद्रपद, अश्विन, कार्तिक, मार्गशीर्ष, पौष, माघ, फाल्गुन। सात दिन का सप्ताह, पंद्रह दिन का पखवाड़ा, तीस दिन का महीना, छह महीने का आधा वर्ष और बारह महीने का एक वर्ष, सौ वर्ष की शताब्दी। तो दोस्तों अपन बात करते हैं पंद्रह दिन का पखवाड़ा, एक होता है शुक्ल पक्ष और दूसरा होता है दोस्तों कृष्ण पक्ष। शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष एक बार फिर रिवाइज कर रहा हूं। प्रतिपदा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी, अष्टमी, नवमी, दशमी, एकादशमी, त्रयोदशमी, त्रयोदशमी, चतुर्दशमी, अमावस्या। मम्मी वाली तरह भी बोल सकते हो, मारवाड़ी में भी बोल सकते हो, बाबू वालो चाहे छान पाड़ रहा हो चाहे गेला गेला हो बाबू। कोई एग्जाम में अगर टीप के नौकरी लग जाता है तो भी उसकी इज्जत है, और पढ़ के लगता है उसकी भी क्या है इज्जत। नौकरी इंपॉर्टेंट पार्ट इन लाइफ। तो मारवाड़ी में बोलो तो पड़वा, दूज, तीज, चौथ, पांचे, छठे, सात, आठ, नौमी, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पूर्णिमा। तो दोस्तों ये हिंदी के 12 महीनों का नॉलेज आपको पता होना चाहिए। मैं आज एक टॉपिक स्टार्ट करता हूं राजस्थान के लोक देवता। तो दोस्तों राजस्थान में पांच पंचपीर है। सीधा पूछे राजस्थान में पंचपीर कितने? पांच। कितने पंचपीर है? पांच। एक होता है दोस्तों पीर और एक होता है पंचपीर। एक होता है देवता और एक होता है लोक देवता। ऐसे देवता जिसकी पूजा क्षेत्र विशेष में हो वो देवता, ऐसे देवता लोक यानी होता है दोस्तों संसार। क्या होता है? संसार। ऐसे देवता जिसकी पूजा संपूर्ण संसार में हो वो लोक देवता कहलाता है। और राजस्थान के इतिहास के जितने भी लोक देवता उनका मेला भाद्रपद महीने में लगता है। एक दो अपवाद हो सकते हैं, जैसे पाबू जी, पाबू जी का मेला भाद्रपद में नहीं लगता। तो दोस्तों कॉमन सेंस चीजें आपको पता होनी चाहिए। मैं स्टार्ट करता हूं राजस्थान के लोक देवता। कितने पंचपीर है? पांच।
पांचों पंचपीरों की बात करें दोस्तों तो एक था दोस्तों पाबू जी, एक था हड़बू जी, एक था दोस्तों रामदेव जी, एक था मेहाजी मांगलिया, और एक था गोगा जी। मोटा सारा नोट कर देना, 2000 का नोट दे देना दोस्तों। तेजाजी पंचपीर नहीं है, तेजाजी पंचपीर नहीं है। बार बार एग्जामिनर पूछता है निम्न में से पंचपीर है, निम्न में से नहीं है। तेजाजी दोस्तों क्षेत्र विशेष में पूजा होती है, एक जाति तेजाजी को पूजती है। मानते हैं राजस्थान में सर्वाधिक तेजाजी को पूजने वाली जाति है, परंतु अगर बात करूं मैं वागड़ की और बात करूं हाड़ौती की तो दोस्तों तेजाजी को नहीं पूजा जाता। कितने पंचपीर है? पांच। बाबूजी, हड़बू जी, रामदेव जी, मेहा जी मांगलिया, गोगा जी। तेजाजी क्या नहीं है? पंचपीर नहीं है। तेजाजी क्या नहीं है? पंचपीर नहीं है दोस्तों। इसी कड़ी में मैं दोस्तों सबसे पहले पंचपीर में एक एक की बात करता हूं। पहले नंबर पे बात करूंगा रामदेव जी, उसके बाद में पाबू जी। तो दोस्तों आज टॉपिक था राजस्थान के लोक देवता। कितने पंचपीर? पांच। पाबू जी, हड़बू जी, रामदेव जी, मेहा जी मांगलिया, गोगा जी। तेजाजी क्या नहीं है? पंचपीर नहीं है दोस्तों। ये देवता और देवियां टॉपिक इंटरेस्ट टॉपिक है, थोड़ा सा जी लगाना रामदेव जी, क्योंकि मन में आस्था रहती है, भगवान भी उसी का साथ देता है जिसमें देवताओं के प्रति आस्था है। हे बालाजी महाराज नौकरी लाग जाए तारे सुआमणी कर दूंगा। अरे बेटा रोजीना सुआमणी कर बड़ा बोला पर जिसने मेहनत की अगर दिल से तो भगवान भी उसी का साथ देता है। तो दोस्तों लोक देवता कितने, पंचपीर कितने? पांच। बाबूजी, हड़बूजी, राम, गोगा जी। तेजाजी क्या नहीं है? पंचपीर नहीं है। इसी कड़ी में मैं दोस्तों आगे बात करता हूं पहले लोक देवता के ऊपर रामदेव जी। तो आओ दोस्तों, तो दोस्तों बात कर रहा था रामदेव जी की। रामदेव जी सबसे पहले अपन किसी भी चीज की अगर बात करते हैं तो उसके उपनाम जानना जरूरी है। उपनाम, जैसे जयपुर में बैठे हो, जयपुर के कितने उपनाम? जयपुर के उपनाम एक बार बता रहा हूं। गुलाबी नगरी, रंगश्री दीप, आर्ट ऑफ गैलरी, पूर्व का पेरिस और ढूंढाड़, ये सारे के सारे किसके उपनाम है? जयपुर के। तो रामदेव जी के उपनाम क्या है? रामदेव जी को एक तो बोलते हैं सांप्रदायिक सद्भावना का देवता, सांप्रदायिक सद्भावना का देवता। दूसरा रामदेव जी को बोलते हैं कृष्ण का अवतार।
रामदेव जी का एक उपनाम है रामशाह पीर। रामशाह पीर, ये किसके उपनाम है? रामदेव जी के। किसके? रामदेव जी के। सांप्रदायिक सद्भावना का देवता, कृष्ण का अवतार, रामशाह पीर। तो दोस्तों, बात कर रहा था रामदेव जी की, तो रामदेव जी का जन्म हुआ था दोस्तों चौदह सौ उनचालीस ईस्वी, उडू काश्मीर गांव, उडू काश्मीर गांव, शिव तहसील, जिला बाड़मेर। और बाड़मेर दोस्तों पड़ता है मारवाड़ में। सीधा पूछे रामदेव जी का जन्म कब हुआ? चौदह सौ उनचालीस ईस्वी, उडू काश्मीर गांव, शिव तहसील, जिला बाड़मेर। रामदेव जी के पिता, पिता का नाम था दोस्तों अजमाल सिंह तंवर। रामदेव जी के पिता अजमाल सिंह तंवर। रामदेव जी की माता मेणा दे, मेणा दे। रामदेव जी की पत्नी नेतल दे। रामदेव जी की बहन सुगनाबाई और रामदेव जी की धर्मबहन डालीबाई, डालीबाई मेघवाल समाज से संबंधित थी। देखना दोस्तों, वापस बात कर रहे थे अपन रामदेव जी के बारे में। कितने पंचपीर? पांच। बाबूजी, हड़बू जी, रामदेव जी, मेहा जी मांगलिया, गोगा जी। सबसे पहले बात हुई रामदेव जी के बारे में। सांप्रदायिक सद्भावना का देवता रामदेव जी, कृष्ण का अवतार रामशाह पीर। रामदेव जी का जन्म चौदह सौ उनचालीस ईस्वी, उडू काश्मीर गांव, शिव तहसील, जिला बाड़मेर, और बाड़मेर पड़ता मारवाड़ में। मारवाड़ में मुख्यतः कितने जिले? छह। जोधपुर, पाली, जैसलमेर, बाड़मेर, जालोर, सिरोही, ये किसमें आते हैं? मारवाड़ में। दोस्तों अगर बात करूं रामदेव जी के पिता का नाम अजमाल सिंह तंवर, रामदेव जी की माता का नाम मेणा दे, पत्नी का नाम नेतल दे, बहन का नाम सुगनाबाई और धर्म बहन का नाम था डालीबाई। तो दोस्तों एक बार फिर अपन चर्चा करते हैं आगे रामदेव जी के बारे में। एक बार रुकना थोड़ा सा। अरे सर, ओ सर रुक तो सर एक बार मैं थोड़ा चल मजा यार है।
वापस देखते हैं अपन रामदेव जी के बारे में। तो रामदेव जी के पिता थे अजमाल सिंह तंवर, माता मेणा दे, पत्नी नेतल दे, बहन सुगना बाई और धर्म बहन थी डाली बाई। तो दोस्तों आगे बात कर रहा था मैं रामदेव जी के बारे में, तो आगे देखते हैं अपन रामदेव जी के बारे में। मीराबाई का कंगन किसे बोलते हैं? मीराबाई का कंगन। तो दोस्तों मीराबाई का कंगन बोलते हैं रामदेवरा को। किसको बोलते हैं? रामदेवरा को मीराबाई का क्या बोलते हैं? कंगन बोलते हैं दोस्तों। फिर दोस्तों रामदेव जी की पचरंगी ध्वजा, पचरंगी ध्वजा, पचरंगी ध्वजा क्या कहलाती है? नेजा, नेजा। रामदेव जी के मेघवाल भक्तों को, मेघवाल भक्तों को रिकिया कहते हैं, रिकिया कहते हैं। तो मीराबाई का कंगन रामदेवरा को बोलते हैं, रामदेव जी की ध्वजा नेजा और रामदेव जी के मेघवाल भक्तों को रिकिया। और रामदेव जी के मेले में जो जागरण किया जाता है, मेले में जागरण उसे बोलते हैं जम्मा। रामदेव जी के मंदिर को मंदिर नहीं होता, रामदेव जी के पगले पूजे जाते हैं, प्रतीक चिन्ह होता है दोस्तों। रामदेव जी के मंदिर को भी थान ही कहते हैं। और रामदेव जी का पुजारी, सभी लोक देवता ज्यादातर पुजारी घोड़ला ही कहलाता है। रामदेव जी का प्रतीक चिन्ह, प्रतीक पगलिया, पगले पूजे जाते हैं। रामदेव जी का मेला भाद्रपद शुक्ल द्वितीया से, द्वितीया से एकादशी तक लगता है। वही गांव रुणेचा, तहसील पोकरण, जिला जैसलमेर। दोस्तों रामदेव जी ने जहां इनकी जन्मभूमि थी उडू काश्मीर गांव, शिव तहसील, जिला बाड़मेर, इन्होंने अपनी भतीजी को उसमें दहेज में दे दिया था। बाल्यकाल में रामदेव जी ने भैरव नाम राक्षस का क्या किया था, वध किया था। रामदेव जी का मेला भाद्रपद शुक्ल द्वितीया से एकादशी तक गांव रुणेचा, तहसील पोकरण, जिला जैसलमेर। पोकरण में दो परमाणु परीक्षण होते उन्नीस सौ चौहत्तर और उन्नीस सौ अट्ठानवे में दो परमाणु परीक्षण भी कहां हुए थे? पोकरण जैसलमेर। तो दोस्तों मैं आपको बात कर रहा था रामदेव जी के बारे में। तो मीराबाई का कंगन किसे बोलते हैं? रामदेवरा को।
पचरंगी ध्वजा क्या कहलाती? नेजा। मेघवाल भक्तों क्या बोलते हैं? रिकिया। मेले में जागरण, जम्मा जागरण, मंदिर को थान, पुजारी गोडला, प्रतीक चिन्ह पगले पूजे जाते हैं। इनका मेला भाद्रपद शुक्ल द्वितीय से एकादशी तक। कहां पे लगता है? गांव रुणेचा, तहसील पोकरण, जिला जैसलमेर। मैं आपको एक चीज बता दूं, जितने भी देवता उनका मेला भाद्रपद महीने में लगता है और जितनी भी देवियां उनका मेला चैत्र अश्विन नवरात्रों में। एक चीज और ध्यान रखना, जितने भी देवियां उनके तेल के पकवानों का भोग लगता है और जितने भी देवता उनके दाल बाटी चूरमा, चूरमे का भोग लगता है और माताजियों के तेल के पकवान, पुआ, तेल के पकवानों क्या लगता है, भोग लगता है। कॉमन सेंस आपको पता हो। जितनी भी देवियां, लगभग देवियों के शराब चढ़ाई जाती है और शराब भी देशी नहीं, कौन सी चढ़ाई जाती है? इंग्लिश। कौन सी? इंग्लिश। तो दोस्तों अपन आगे बात कर रहे थे रामदेव जी के बारे में। रामदेव जी राजस्थान के इतिहास के, राजस्थान के इतिहास के एकमात्र ऐसे लोक देवता, एकमात्र ऐसे लोक देवता जो कवि थे और इनकी रचना थी दोस्तों, इनकी रचना थी चौबीस बणिया। चौबीस बणिया। सीधा पूछता है राजस्थान के इतिहास में ऐसे कौन से लोक देवता थे जो कवि थे? रामदेव जी, और इनकी रचना थी दोस्तों चौबीस बणिया। इसी कड़ी में दोस्तों मैं आगे बात करूंगा रामदेव जी के बारे में, तो रामदेव जी को भाद्रपद शुक्ल द्वितीया को बाबेरी दूज भी बोलते हैं। इनके भाई थे रामदेव जी के भाई वीरमदेव। डालीबाई मेघवाल समाज से संबंधित थी। मेघवाल भक्तों को रिखिया के नाम से जानते हैं। तो दोस्तों रामदेव जी का मेला भाद्रपद शुक्ल द्वितीया से एकादशी तक लगता है। इसी के साथ आज ये टॉपिक अपना रामदेव जी यही खत्म होता है दोस्तों। रामदेव जी के बारे में अपन ने पढ़ा। रामदेव जी टॉपिक क्या थे, रामदेव जी क्या उपनाम थे, मेला कब लगता है, आज इनके बारे में पढ़ा। जय हिंद दोस्तों, राम राम शाह।